जन्म कुंडली विश्लेषण। आज मैं जिस शख्स की जन्म कुंडली का विश्लेषण करने जा रहा हूं वह 19 साल का नौजवान है। इसका सपना था कि यह आईआईटीएन बने, यानी आईआईटी की पढ़ाई करके सक्सेसफुल अपना करियर बना सके। इसके लिए इन्हें, इसके लिए पेरेंट्स भी तैयार थे और कोटा जाकर एडमिशन लेने वाले थे। सुपर इंटेलिजेंट, पीसीए में बहुत इंटरेस्ट, और पिता का कहना था कि इनका एटीट्यूड देखकर लगता था कि जैसे ये पैदा ही आईआईटीएन बनने के लिए हुआ हो। कई बार पूत के पांव पालने में पता लग जाते हैं, यानी बचपन से ही बच्चे की प्रतिभा और हुनर जो है, स्किल जो है, वो देखने लग जाती है। यह सोच इस नौजवान की थी कि क्या नौजवान की थी, पर क्या नियति भी यह सोच रही थी, यानी क्या ईश्वर भी यही सोच रहा था कि यह बच्चा ये काम करे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। क्रूर काल इसके लिए कुछ और ही लिख रहा था। 9 सितंबर 2009 को मुंबई से पूना जाते वक्त सीवियर एक्सीडेंट होता है और यह कोमा में चला जाता है। मल्टीपल फ्रैक्चर हो जाते हैं। जिंदगी पर क्वेश्चन मार्क, प्रश्न चिन्ह लग जाता है। क्या सोचा और क्या घटा, अर्श से सीधे फर्श पर। क्यों नियति इतनी बेरहम हो गई और क्यों सपने हकीकत बनने से पहले ही टूट गए? क्या खेल है ग्रहों का? ग्रह इसके साथ क्यों नहीं थे? क्यों बैड प्लेनेट ने इसका साथ दिया? उस नौजवान की जन्म कुंडली क्या कहती है? क्या है इसके Graho Ka Khel और क्या ये आगे पढ़ाई कर सकता है? इसका करियर कैसा रहेगा? क्योंकि अब ये धीरे धीरे रिकवर हो रहा है। तो आइए हम जन्म कुंडली पर निगाह डालते हैं और जानते हैं इनके समस्याओं का समाधान। ये जन्मपत्री इस वक्त आपके सामने है। पांच नंबर से कुंडली शुरू होती है, देखिए जहां पर पांच नंबर लिखा हुआ है, यानी सिंह लगन की कुंडली है और लग्नेश सूर्य जो कि फोर्थ हाउस में मंगल, सूर्य और गुरु बुध के साथ ये विराजमान है। सर्वप्रथम तो सिंह लगन जो है वो एक राजसी लग्न है, ठाट बाट एंजॉय करने वाला और राजपाट संभालने वाला लग्न है। और यह जातक मल्टी टैलेंटेड है। क्यों? क्योंकि सूर्य को मंगल का जोश, देखिए सूर्य फोर्थ हाउस में है, हालांकि सूर्य जो है वो वृश्चिक राशि में विराजमान है, इसमें मंगल की जो ताकत मिली है, शुक्र की कला और सौंदर्य मिला, बुध की बुद्धि मिली और व्यापारिक कुशलता और गुरु का विवेक, तो यह एक सर्वगुण संपन्न व्यक्तित्व है। और यहां सर्वाधिक बली सूर्य और मंगल है, इसी कारण इनका रुझान साइंस की तरफ है और इससे बन जाता है पराक्रम योग। और इतनी पोटेंशियल वाली कुंडली में इतना बड़ा आघात, देखिए जन्म कुंडली में जब भी शनि वक्री होकर, अब हमारे ज्योतिषी भाई बंधु जो कार्यक्रम देखते हैं उनके लिए बता दूं कि जब भी वक्री शनि वह भी सिक्स्थ एट्थ के लॉर्ड बनकर लग्न या लग्नेश से संबंध बनाते हैं तो उसकी वक्रता से कोई बच नहीं पाता है। यही यही हुआ। सिक्स हाउस देखिए, जो रोग का भी है, कुछ हद तक एक्सीडेंट का भी है। वह सेवंथ हाउस, दस और ग्यारह दोनों के लॉर्ड बनते हैं यहां पर शनि। सेवंथ हाउस जो कि मारक स्थान कहलाता है, इन दोनों के लॉर्ड होकर शनि ने लग्न व लग्नेश सूर्य जो कि इसके परम शत्रु पर दृष्टि डालते हैं। कैसे, आइए जानते हैं। ग्यारह से एक पांच की तरफ एरो जा रहा है लगन की तरफ, और ग्यारह से एक आठ की तरफ भी एरो जा रहा है, यानी लगन पर भी शनि ने दृष्टि डाली जो उसके पिता और आदर्श शत्रु का घर है, और लग्नेश जो कि फोर्थ हाउस में बैठे हैं उन पर भी इनकी दृष्टि, और इसकी तीसरी दृष्टि छोड़ते तो शनि किसी को नहीं पीछे पड़ जाए तो शश योग इतना राजयोग है, फिर भी शनि की दृष्टि में क्रूरता है। अब तीसरी दृष्टि देखिए, ग्यारह से एक की तरफ एक एरो जा रहा है, यानी केतु व मेष राशि पर, और सातवीं जो मैंने बताया लगन पर, दसवीं फोर्थ हाउस में विराजित ग्रहों पर, विशेषकर सूर्य पर। सूर्य शरीर में हड्डी का, मंगल मसल्स का, बुध बुद्धि का, तो शनि ने सबको बर्बाद कर दिया। एक्सीडेंट इतना भीषण था कि मल्टीपल फ्रैक्चर के अलावा सिर में बहुत सारी चोटें लगी और यह कोमा में चला गया इंसान। राहु की महादशा में शनि के अंतर में राहु का परतंत्र आया, तब यह दुर्घटना घटी और साढ़े साती भी उस वक्त चल रही थी। तो ये समस्याएं मैंने बहुत बार देखा है, जाको राके साइयां मार सके न कोई। अब मारा नहीं, छोड़ दिया, धीरे धीरे रिकवरी भी हो रही है, आगे बताएंगे। अब देखिए हेड इंजरी के लिए मेष राशि पर नजर डालना बहुत जरूरी है। मेष राशि पर शनि की तीसरी दृष्टि, जैसे मैंने बताया था अभी पहले कि शनि का ग्यारह नंबर बैठकर एक पर दृष्टि, और मेष राशि के लॉर्ड मंगल, मंगल पर वक्री शनि की दसवीं दृष्टि जो मैंने पहले बताया था वो पीड़ित करती है, और अस्त तथा, क्योंकि सूर्य के साथ अस्त है, तथा मेष में केतु, वह भी स्वयं के अश्विनी नक्षत्र के वर्गोत्तमी यानी नवमांश में भी वही बनते हैं, तथा मेष राशि राहु केतु एक्सिस में एक तो इस एक्सीडेंट को तो स्वयं जो ये पूरा मायाजाल बन रहा है, इस एक्सीडेंट को तो स्वयं महाकाल भी नहीं रोक सकते थे। जब भी अश्विनी नक्षत्र यानी मेष राशि में केतु ऑप्शनल विराजेंगे और मेष लगन के जो मेष राशि के लॉर्ड बनते हैं मंगल पीड़ित होंगे तो चोट लगना तय है। बहुत सारे लोग जिनके मंगल मंगल लगन में विराजमान हो या लगन पर देखते हैं, ट्वेल्थ हाउस में देखते हैं, तो सर पे ललाट में चोट लगती है, स्टिचेस आते हैं। आप सोच रहे होंगे कि फिर ये बचा कैसे? यह Graho Ka Khel अद्भुत है। ये मारते हैं, तारते भी हैं, हंसाते हैं तो रुलाते भी हैं, ना जाने क्या क्या नाच नचाते हैं ग्रह।
बढ़ते हमारे अगले पॉइंट की तरफ कि कौन से रक्षा कवच ने इसे बचाया। तो नजर डालते हैं फोर्थ हाउस पर, जहां पर देखिए सूर्य और मंगल का बना महापराक्रमी योग, शुक्र और बुध का बना लक्ष्मी नारायण योग, शुक्र गुरु का बना शंख योग, गुरु सूर्य का राज लक्षण योग और अंबुधि योग, सूर्य बुध का बुधादित्य योग, मंगल स्वग्रही रुचक योग। इतने राजयोगों व साथ में देखिए देवताओं के गुरु बृहस्पति की दृष्टि में बड़ा अमृत अमृत है। तो बृहस्पति देखिए यहां पर विराजमान है फोर्थ हाउस में और अपनी पांचवी दृष्टि से एट्थ हाउस पर देखते हैं। तो एट्थ हाउस किसका? आयु का है। पंचम दृष्टि एट्थ हाउस पर जाने से यह जातक बच गया। पर समझने वाली बात यह है कि इतने राजयोगों के बावजूद, यानी इतने सशक्त लोह कवच को भी वक्री और सिंह लगन के लिए परम पापी शनि ने भेद दिया। शनि की कृपा और अकृपा दोनों ही उच्च स्तर की होती है। मैंने तो यही देखा भाई आज तक। अब निष्कर्ष क्या निकलता है? मैंने अच्छे योग भी बताए, बुरे योग भी बताए, एक्सीडेंट का कारण भी बताया। राजयोग के, के, राजयोग के कारण यह जातक कोमा से बाहर आया, किंतु स्वास्थ्य लाभ बहुत मंद गति से हुआ। 2013 तक इंप्रूवमेंट धीमा रहा, राहु में केतु के अंतर के कारण। फिर सुधार में गति आई। 2014 में साढ़े साती भी खत्म हो गई। अब यह 60% बच्चा ठीक है। धीरे धीरे यह पूर्ण स्वस्थ हो जाएगा, किंतु समय लगेगा। 2020 तक पूर्ण स्वास्थ्य लाभ प्राप्त कर पुनः अपनी धीरे धीरे एजुकेशन, डिस्टेंस एजुकेशन भी ले सकता है। उससे इसके कॉन्फिडेंस और कंसंट्रेशन में वृद्धि होगी। हाँ, आईआईटीएन यानी आईआईटी की परीक्षा ये नहीं दे पाएगा, इतने जबरदस्त अब राजयोग इसके नहीं बचे हैं, क्योंकि वर्तमान में समय खराब चल रहा है। किंतु यह IT में व मैनेजमेंट में छोटी बड़ी कोई पढ़ाई कर अपना जीवन चला सकेगा। कुछ उपाय मैं बताने जा रहा हूं, जिन उपायों का सहारा लेकर आप अपने बच्चे की रिकवरी भी बेहतर कर सकते हैं, क्योंकि आप आध्यात्मिक उपाय को मेडिकल उपाय के साथ ही जोड़ सकते हैं। किसी की टांग में फ्रैक्चर हो जाए और आप उसे प्लास्टर नहीं दिलवाएं और साथ में महामृत्युंजय कवच दिलवाएं, महामृत्युंजय साधना करवाएं, पारस शिवलिंग पर रोगनाशक प्रयोग करें, तो उसकी टांग नहीं जुड़ेगी। टांग के लिए तो आपको प्लास्टर की प्रक्रिया अपनानी पड़ेगी, लेकिन प्लास्टर के साथ आध्यात्मिक उपाय करते हैं तो वो जो 50 दिन 45 दिन में जो प्लास्टर खुलेगा और चार चार छः महीने में वो इंसान ठीक होगा, उसकी रिकवरी फास्ट होगी और वो बहुत जल्दी रिकवर कर सकता है। ये आध्यात्मिक उपाय होते हैं। तो सबसे पहले मैं सलाह ये दूंगा कि आप उससे पोखराज और रूबी यानी माणिक्य सवा सात रत्ती के सिद्ध बीसा यंत्र के साथ सुरक्षा कवच में डलवा के गले में धारण करवा दीजिए। सूरमा घास वाली जमीन में दबाएं। सूरमा दबाने से बहुत अच्छे लाभ मिलते हैं। महीने में एक बार अंधों को खाना अवश्य खिलवाना चाहिए। साथ में बच्चे के जन्मदिन पर, शिवरात्रि, महाशिवरात्रि को और श्रावण मास के चारों सोमवार या किसी एक सोमवार को रुद्राभिषेक करवाइए और साथ में महामृत्युंजय मंत्र की एक माला रोज बेटा जाप करे या फिर बेटे के लिए संकल्प लेकर मां जाप करें। और हो सके तो घर में सवा किलो का पारस शिवलिंग रखें और उस पर बच्चे से अभिषेक कराइए तो उसकी सुरक्षा हो सकेगी, क्योंकि ये ग्रह योग यही है, कहीं गायब नहीं है। ये ऐसे लोग वाप, ऐसे ग्रह वापस एक्सीडेंट भी देते हैं। तो आप अपने बच्चों को भी सुरक्षित रखें, समय रहते जन्म कुंडली का विश्लेषण अवश्य कराएं ताकि आगे आने वाले टाइम में कोई दशा खराब हो तो उसको पहले से ही जान के उसका निवारण किया जा सकता है। तो आज के लिए बस इतना ही। अगली बार आप ही में से भेजे गए किसी शख्स की जन्म कुंडली विश्लेषण अवश्य इसी टेलीविजन के माध्यम से करूंगा। यदि आप भी ऐसे ही कोई विश्लेषण करवाना चाहते हैं तो जोधपुर आध्यात्मिक साधना सिद्धि केंद्र से संकल्प, संपर्क करके सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो मुझे आज यहीं इजाजत दीजिए। नमस्कार।